Hello friends, welcome back to my channel exam लोक। तो फ्रेंड्स, मैं अनुज आ गया हूँ एक नया वीडियो लेकर, जिसमें मैं बताने वाला हूँ आप लोगों को internet and web technology का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि इस बार पेपर में आएंगे ही आएंगे। और आप लोग को बस एक काम करना है कि इन सभी क्वेश्चंस को लिख कर इसको याद कर लेना है पेपर में, क्योंकि यही से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरी। और इस वीडियो के क्वेश्चन द्वारा आपको पैंतालीस प्लस मार्क्स तो अच्छे से मिल ही जाएंगे। ये हमारा पार्ट वन है और जो पाँच दस क्वेश्चन बच रहे होंगे उसको मैं पार्ट टू में ला दूंगा। तो चलिए बिना बोले, अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और चलिए शुरू करते हैं। ये पार्ट वन है और इसमें मैं इक्कीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता रहा हूँ। इसके आंसर मैंने लिख लिया है सभी क्वेश्चंस के, वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो, अगर आपको चाहिए तो, हो सकता है आप लोग पहले से ही लिख लिए हों, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, हमारा पहला क्वेश्चन है explain the working of file transfer protocol. इसमें आपको बताना है कि फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल कैसे वर्क करता है, कैसे कार्य करता है। सेकंड है what are the basic internet tools, explain some internet tools, ठीक है। और इंटरनेट टूल्स क्या होते हैं, इसकी मैंने एक पीडीएफ आपको भेज रखी है टेलीग्राम पे भी और whatsapp group में भी। और देखिए जो तीसरा, चौथा और पांचवा क्वेश्चन है, यही सब है क्या इंटरनेट टूल्स, और इसके बारे में मैं डिटेल से आपको लिख के दूंगा। मॉडम हो गया, web browser, world wide web, website, URL, search engine, email, website, web page and HTML, HTTP, domain name, ये सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये सभी पूछे ही जाते हैं, इस पर शॉर्ट नोट लिखने को आता है और सभी मैंने लिख रखा है, आप लोग कमेंट करिएगा, मैं आपको सेंड कर दूंगा। और छठा क्वेश्चन है हमारा differentiate between HTML and XML। ये सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है कि एक्सएमएल और एचटीएमएल में डिफरेंस बताइए। तो इसी के साथ मैं क्वेश्चन के आंसर्स भी आपको दिखा दे रहा हूँ, नहीं आप लोग सोचेंगे कि मैंने, मैं आपको सिर्फ बोल रहा हूँ, मैंने आंसर्स लिखे नहीं हैं। तो देख लीजिए, ये हैं क्वेश्चन के आंसर्स जो कि मैंने विस्तार से सब लिख लिया है, फिगर सहित लिख लिया है, ताकि आप लोग को अच्छे से एक एक पॉइंट समझ में आए, ठीक है। तो मैंने इसकी पीडीएफ बना ली है और आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, मैं टेलीग्राम पे भेज दूंगा, whatsapp group में भेज दूंगा। और चलिए आगे देखते हैं। सातवां क्वेश्चन है write a note on X H T M L. X H T M L भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर शॉर्ट नोट लिखने को हर साल आता है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन है write the characteristics of I S P. I S P का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है। तो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स आप पूछेगा कि मतलब मीन्स या क्या होता है, इसके फीचर्स क्या क्या होते हैं, ये सभी आपको पूछ सकता है। और नेक्स्ट है नौ number question, differentiate between client side and server side scripting. देखिए दो तरह की स्क्रिप्टिंग होती है, एक क्लाइंट साइड होती है और एक सर्वर साइड। ये दोनों ज़रूर पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं और इन दोनों को भी मैं बताऊंगा।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दसवां number question, differentiate between JavaScript and V B script. JavaScript तो आप लोग जानते ही हैं, वी बी स्क्रिप्ट नहीं जानते हैं, इसके कोड और इसकी डेफिनेशन मैं आपको बता दूंगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, write short note on any two of the following D H T M L और सी एस एस। देखिए अभी तक मैंने क्या क्या डिस्कस किया है, H T M L, X M L, X H T M L, अब क्या आ गया D H T M L, ये सभी पूछे जाते हैं। और सी एस एस तो आप लोग जानते ही हैं, कैस्केडिंग सीट्स स्टाइल। सोचिए अगर आपको ये मेरी सारी नोट्स मिल जाए और आप लोग अच्छे से प्रिपेयर कर लें तो आपका एग्जाम कितना आसानी से जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, explain client server model with diagram, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये डी सी सी एन में भी पूछा जाता है, डब्ल्यू टी में भी पूछा जाता है, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपको दो तीन एग्जाम में देखने को मिल सकता है, दो तीन पेपर में, और लगभग हर पेपर में ही आता है ये client server model with diagram. अब हमारा तेरह नंबर क्वेश्चन है, डिफाइन द फॉलोइंग। पहला है T C P transmission control protocol और दूसरा है I P internet protocol. तो ये दो प्रोटोकॉल होते हैं जो कि हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक हो गया ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और दूसरा हो गया इंटरनेट प्रोटोकॉल। और ये दोनों क्वेश्चंस किस में पूछे जाते हैं, D C C N data communication and computer networks में भी आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। और हमारा चौदह नंबर क्वेश्चन है, differentiate between static and dynamic websites. ये चैप्टर नंबर वन का है और कुछ लोगों में डायरेक्ट एच टी एम एल से शुरू है सार्थक की बुक में, लेकिन चैप्टर नंबर वन हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है और उसमें ये क्वेश्चन भी है। और वेबसाइट और वेब पेज ये सभी तो हम अभी चार पाँच छः नंबर क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे। और इसमें भी देखिए वेबसाइट दो प्रकार के होते हैं, स्टेटिक और डायनेमिक, इन्हीं दोनों के बारे में हमने लिखा है विस्तार से। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है एक्सप्लेन जेसन, ठीक है। जेसन कौन से चैप्टर का है, एक्स एम एल चैप्टर का है, ठीक है। आप लोग अगर नहीं पढ़े होंगे तो मैं बता दूंगा, अपने नोट्स दे दूंगा, उसमें से पढ़ लीजिएगा। जेसन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है। आर एस एस बी सी के साथ पूछा जाता है, लेकिन मैंने उसको इसमें ऐड नहीं किया है, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको। और जो हमारा सोलह नंबर क्वेश्चन है वो सबसे इम्पोर्टेंट है और सबसे मतलब कि बहुत ही आसान है, ठीक है। Explain basic structure of H T M L with example. एक एग्जाम्पल लेके हमें एच टी एम एल का बेसिक स्ट्रक्चर बताना है, कोडिंग करना है, ठीक है। और अब हमारा सत्रह नंबर क्वेश्चन है, what are tags and attributes, explain. तो एच टी एम एल के टैग्स क्या होते हैं और एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, एलिमेंट्स भी आपसे पूछा जा सकता है, ये क्या होते हैं, इसको एक्सप्लेन करिए। तो मैंने टैग्स, एलिमेंट्स, एट्रीब्यूट्स सभी लिखे हैं, ठीक है, आपको बताने के लिए। और हमारा अठारह नंबर क्वेश्चन है, explain types of nesting in H T M L. H T M L के कोडिंग में नेस्टिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम जो टैग स्टार्ट कर रहे हैं अगर उसको हम नेस्टिंग के रूप में ना क्लोज करें, उसके टाइप से ना क्लोज करें, तो हमारी कोडिंग ठीक से नहीं दिखा सकता है, फिर एरर आ सकता है। वैसे तो एच टी एम एल में बहुत कम ही एरर आते हैं, बट आपको रिस्पॉन्सिव वेब पेज बनाने के लिए इन सभी बातों का ध्यान रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, explain class selector and I D selectors in C S S. देखिए जो हमारी कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स होती हैं उसमें क्या होता है कि दो सेलेक्टर्स होते हैं, एक क्लास सेलेक्टर और एक आईडी सेलेक्टर। तो इन दोनों को आपको पढ़ना है। बीसवां क्वेश्चन है हमारा, explain local and global variables in JavaScript. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर बार पूछा ही पूछा जाता है। और इसी के साथ हमारा 21 नंबर क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है, explain if else statement with example in JavaScript. If else statement, इसको मैं अभी बता दे रहा हूँ क्या होता है। देखिए, जैसे हमें दो स्टेटमेंट्स दी रहती हैं, तो अगर हमारी पहली स्टेटमेंट सही है तो इफ़ वाली एग्जीक्यूट हो जाएगी, लेकिन अगर हमारी इफ़ वाली पहली स्टेटमेंट रॉन्ग है तो हमारी सेकंड इल्स लगा के हम सेकंड एग्जीक्यूट करेंगे, फिर सेकंड एग्जीक्यूट हो जाएगी। ये सभी आपको मैं नोट्स से दिखा के पढ़ाऊँगा तो आपको आसानी से समझ में आएगा। और इसी के साथ हमारी आज की सभी क्वेश्चंस खत्म होते हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले आपको कमेंट में बताना होगा कि हाँ आपको नोट्स चाहिए, तो हो सकता है मैं डायरेक्ट भी आपको लिंक दे दूँ। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल एग्जाम लोक को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको और भी सब्जेक्ट की इसी तरह क्वेश्चंस चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, हम उसी सब्जेक्ट की वीडियोज़ आपके सामने लेके आएंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। And in English, thanks for watching.